अभी मैं आपको नौ बॉलों वाली एक ज़बरदस्त सी पहेली देने वाला हूँ और उसे हल भी करके दिखलाऊंगा मैं। पहले आपको वीडियो पॉज करके इसे हल करने की कोशिश ज़रूर करना है, ठीक है। क्वेश्चन क्या है समझिए आप। नौ बॉल है, नौ देखने में एक जैसा है, इसमें से आठ बॉल ऐसा है जिसका वजन बराबर है, एक बॉल ऐसा है जिसका वजन हल्का सा भारी है और उसे आप सिर्फ तौल करके ही पता कर सकते हो। आपके पास शर्त यही है कि तराजू को सिर्फ आप दो ही बार उठा सकते हो, यानी कि दो ही बार आप तौलने के लिए इस्तेमाल कर सकते हो, सिर्फ दो ही बार, ठीक है। और आपको फाइंड कर लेना है कि उसमें से ये नौ बॉल में से भारी बॉल कौन सा है, ठीक है। वीडियो पॉज करके इसका जवाब सोचिए, अगर नहीं हो पाया तो चलिए अब हम लोग इसका आंसर को समझते हैं। चलिए अब हम लोग इस पहेली का हल देखते हैं, ठीक है। इसमें क्या करना है आपको, देखिए नाइन बॉल्स है, नाइन बॉल्स, ठीक है। नौ बॉल में हम लोग तीन, तीन और तीन का हिस्सा लगा देते हैं। अब एक काम करते हैं, पहले इस सेट को ला करके इस पर रख, पलरे पर रखते हैं और इस सेट को ला करके इस पलरे पर रखते हैं। तो क्या होगा, या तो ये वाला पलरा और ये वाला पलरा दोनों जो है या तो बराबर हो जाएगा या दोनों में से कोई एक झुक जाएगा। अगर ये वाला पलरा और ये वाला पलरा दोनों बराबर हो गया तीन तीन के सेट के वजह से, तो बराबर हो गया, तो इसका मतलब ये दोनों बराबर है तो इसको आप हटा दीजिए, इन्हीं तीनों में से कोई एक भारी बॉल होगा, ठीक है। अगर मान लीजिए ऐसा हो गया कि नहीं, ये दोनों पलरा में से कोई एक पलरा आपको झुक गया, तो ये पलरा अगर क्या कहते हैं ऊपर हो गया, ये पलरा नीचे आ गया, तो इन तीनों का जो सेट है उसमें से कोई एक बॉल भारी होगा। तो हम लोग मान लेते हैं क्या कि जब इसको और इसको डाले यहाँ पर तो क्या हुआ कि मान लीजिए ये वाला पलरा झुक गया और तब हम लोग आगे का काम क्रिया करते हैं। तो इस तीन बॉल में से कोई एक बॉल डेफिनेटली भारी होगा ना, तीन के सेट में से कोई एक सेट भारी होगा, ठीक है। तीनों में से कोई एक भारी होगा तब उसको पता करते हैं। जब इन दोनों को तौले तो ये एक तो क्या हो गया, मान लिए झुक गया, तो ये झुक गया तो इन तीनों में से कोई एक बॉल ही तो भारी होगा ना। अगर ये दोनों बराबर होता तो इसमें से कोई एक भारी हो जाता, अगर ये दोनों में से ये झुक गया होता तो इसमें से कोई एक भारी हो जाता। तो मान लिए ये कि ये दोनों को जब तौले तो क्या हुआ, ये वाला भारी हो गया, ठीक है। तो अब हम लोग आगे दिमाग लगाते हैं, जब ये दोनों में से ये वाला भारी हो जाएगा तो अब फिर क्या करेंगे। हाँ, तो अब देखिए क्या हो गया, देखिए तो जैसे कि ये वाला सेट मेरा भारी था, यानी कि इन तीनों में से कोई एक बॉल भारी है, तो जब कोई एक बॉल भारी है तो क्या करेंगे, मान लीजिए दो बॉल को हम लोग ला करके यहाँ पे रखेंगे, जैसे ही रखेंगे तो क्या सिचुएशन हो सकता है, अब सिर्फ इन्हीं तीनों में न छान में से न छाटना है, हम लोग एक बार तौल चुके हैं, अब ये दूसरी बार तौल रहे हैं, तो जब इन दोनों को लाएंगे, अगर ये दोनों बराबर हो गया तो समझ जाएंगे कि ये बॉल भारी है। अगर ऐसा हो गया कि ये दोनों में से कोई एक पलड़ा झुक गया तो समझ लेंगे कि वो बॉल भारी है। सिंपल है। तो दो ही बार इस्तेमाल किए हम लोग तराजू को तौलने के लिए, और हम लोग पता भी कर लिए नौ बॉल में से कौन सा एक बॉल जो है वो भारी है। सर ये पसंद आया हो तो वीडियो को शेयर ज़रूर करना है या फिर इस क्वेश्चन को दूसरों से पूछना ज़रूर। Bye bye.